How are you all? After long time we met, COVID-19 ने हमें इस सिस्थी में ला दिया कि हमारी study प्रॉपरली नहीं जाल पारी थी, लेकिन अब हमारी online classes के कारण हम लोग regular रहेंगे, और आशा है कि आप लोग भी अपनी पढ़ाई पर बहुत अच्छे से ध्यान देंगे, मेरा पूरा विश्वास ही कि आप लो आपों के मन में आ रहा होगा कि यह SST शब्द जो है वो कैसे आया, एक नए subject आपके लिए जुड़ा है इस साल, यह SST word जो है, SST subject जो है आप लोग के लिए, बिलकुन new है लेकिन आप घबराईए नहीं, इसको book को जैसे की three parts में यह divided है, geography, history and civics, तो अभी सबसे पहरे हम आप लोग जो स्टार्ट करेंगे वो है geography, geography में हम लोग स्पैसप से पहले आप लोग लिए सोच रहों कि geography क्या है, तो geography वर्ड जो है, geo plus graphy से मिलकर बना है, और latin वर्ड में geography का meaning होता है, geo का meaning होता है, means, geo means, earth, यानि कि हमारी प्रतिवी, हमारा planet जिस पर हम रहते हैं, जिस geo plus graphy, अगर geo के साथ हम एक नयवर्ड और जोड़ दे, जैसे कि graphy, graphy means होता है, writing, writing about the earth, तो इसका meaning निकला, writing about the earth, यानि कि अर्थ के विशे में लिखना, अर्थ के विशे में लिखना, तो आपको अच्छे समझ में आ गया हुआ कि geography means क्या होता है, जब आर्थ के subject को लेते ह और अर्थ के बारे में कुछ लिखते हैं, तो हो कि लाता है, geography, message, writing about the earth, so students, today we are going to start new chapter, chapter 1, geography, our solar system, हमारा ब्रह्मान, आज हम हमारे ब्रह्मान के बारे में जालेंगे, जैसे कि आप book का सबसे पहला page उठा के दिखोगे, तो आपको corner पर quick views दिखाई देंगे, यानि कि वो contents दिखाई देंगे, जो आप इस chapter के अंदर पढ़ेंगे, तो ये contents आपको सबसे पहले इसको reading करनी है, कि हमारी chapter के अंदर क्या क्या दिया हुआ है, हमारा जो chapter है, हम our solar system उसके बारे में उस chapter के अंदर हमें क्या क्या पढ़ना है, तो सबसे पहले हमें इस chapter के बारे में हम introduction जा देंगे, फिर after that, the universe, the galaxy, stars, constellations, the solar system, our unique earth, moon and last one is, other celestial bodies, तो हमारा जो introduction है, सबसे पहले हम introduction देंगे,